So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज के वीडियो में बात करेंगे shiba inu के बारे में, क्योंकि Shiba Inu all time high पे ऑल टाइम हाई सेट करता जा रहा है एंड आज एक नया ऑल टाइम हाई देखने को मिला है, काफ़ी हाई एंड सारी ट्रेड वॉल्यूम भी उस पर जा रही है। तो बात करेंगे शीप के बारे में, क्या हो सकता है शीप का नेक्स्ट टारगेट और कहाँ पे अगर डंप आता है तो वो सपोर्ट बना सकता है, क्या चल रहा है शीप और डोज में कोरिलेशन, वो देखने की कोशिश करेंगे। प्लस मार्केट का भी आपको एक आइडिया देने की कोशिश करूँगा कि अब चल क्या रहा है। सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली, टेक्निकल होने वाली, कोशिश करें कि वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड यस, प्लीज़ वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें, क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और हमारा कंटेंट आगे तक पहुंचता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहाँ पर मैं चार्ट्स और अपडेट शेयर करता रहता हूँ। सो सीधा शुरू कर देते हैं। तो सबसे बड़ी पहली अपडेट जो आज की है कि कॉइन मार्केट कैप डाउन हो चुका है। कॉइन मार्केट कैप सही से रिफ्रेश भी नहीं हो रहा, आपको कुछ भी नहीं देखने को मिल रहा, ना वॉल्यूम ना मार्केट कैप और ग्लोबल मार्केट कैप सब जीरो वगैरह बता रहा है। बट मैं आपको ये बता दूं कि लास्ट 24 आवर्स में जो मैं last trade volume coin market cap पे देखी थी वो 178 बिलियन डॉलर से ऊपर की थी, which means कि ओवरऑल जो करेंटली प्राइस चल रहा है, ओवरऑल मार्केट में जो मूवमेंट है, वॉलेटिलिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है। बिटकॉइन ने वापस रिकवरी की है 61,000 के ऊपर। करंट प्राइस अगर हम देखें, इस पर देख लेते हैं ट्रेडिंग व्यू पे, तो 61,390 है और काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग पंप देखने को मिला है। एंड जैसे कि मैंने आपको एक सपोर्ट लेवल बताया था 58,434, वो मेंटेन रहा, कैंडल स्टिक क्लोजिंग उसके नीचे नहीं हुई है एंड वो वहीं से हमको एक अच्छा जंप देखने को मिला इस एरिया से, जो कि मैंने आपसे परसों का शेयर किया हुआ है, वहीं से हमको एक जंप देखने को मिला है। एंड करेंटली जो रेजिस्टेंस फेस कर रहा है इस एरिया पे कर रहा है नियर अबाउट 61,120 से लेकर 61,411। सो देखना पड़ेगा यहाँ पे कैसे करता है। एंड उसके बाद मेजर रेजिस्टेंस ऑलमोस्ट रीटेस्ट हो चुकी है, जो कि 61,890 है और 61,800 तक रीटेस्ट हो चुका है। बट हम बात करेंगे शीप की, जो कि बहुत एक्सटेंसिवली परफॉर्म कर रहा है। एंड अगर मैं शीप की बात करूँ तो आज शीप ने एक ऐसा काम किया जो कि किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। शीप ने यूएसडी कॉइन को फ्लिप किया एंड then हमको देखने को मिला कि ऑलमोस्ट एट्थ लार्जेस्ट cryptocurrency बना आज shiba inu, जब इसने पोल्का डॉट को भी पीछे छोड़ दिया था थोड़ी देर के लिए। डोज कॉइन से ज़्यादा मार्केट कैप लेके करंटली नाइन्थ पोजीशन में टॉप टेन क्रिप्टोज में शीब एंटर कर चुका है और बहुत एक्सटेंसिव रैली देख चुके हैं हम। लास्ट सेवन डेज में 174% से अप है एंड आज में सिर्फ 29.78% से अप है। Last last I think large gainer भी शीब है और डोज में अच्छी रैली देखने को मिली है। And S C R T nineteen percent up है, सी सी आर वी सिक्सटीन और एफ टी एम देखने को मिला है सिक्सटी सिक्सटीन परसेंट अप। लूजर्स में देखने को मिल रहा है perp five percent down, रेवलिन five, U S D Leo जो है ये थ्री परसेंट और आवे थ्री परसेंट कल की काफ़ी अच्छी रैली के बाद। बट shiba inu बहुत एक्सटेंसिवली पंप हो रहा है। ट्वेंटी फोर आवर्स ट्रेड वॉल्यूम की बात करूँ अगर मैं कॉइन गेको पे, तो आपको देखने को मिला है कि काफ़ी ह्यूज अमाउंट में बिटकॉइन से रिलेटेबल ट्रेड वॉल्यूम है। अगर हम देखें, आप यहाँ पे देख सकते हैं फोर्टी थ्री और फोर्टी फोर ज़्यादा फ़र्क नहीं है, मतलब कि almost same trading volume Shiba Inu में जा रही है।
एंड करेंटली हो क्या रहा है, मार्केट से जो मेजर ऑल्ट्स हैं जिनसे गेन मिला है, बेसिकली जो हमारे फंडामेंटल टोकन्स हैं या जो बहुत एक्सटेंसिवली मार्केट कैप वाले टोकन्स हैं, इनका काफ़ी हाई मार्केट कैप है, टॉप ट्वेंटी, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, उसमें से जो है मनी का इन्फ्लो हमको शीप पे होता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड जो एक और सिनेरियो मेरे को देखने को मिल रहा है वो ये है कि शीप से जो है अब मनी का इन्फ्लो डोज कॉइन पे जा रहा है, क्योंकि डोज कॉइन भी आज 26% से अप है, 30 सेंट्स पे स्टैंड कर रहा है। एंड जैसे कि है काफ़ी अच्छा जो है गेन देखने को मिल रहा है। अगर मैं क्रिप्टो रिसर्च मसारी से देखें तो मसारी के अकॉर्डिंगली सबसे ज़्यादा मार्केट में ट्रेड वॉल्यूम इस टाइम shiba inu की है 20.69 बिलियन की, और काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिव मूवमेंट हो रही है shiba inu की। अगर मैं बात करूँ shiba inu के बाद आप देख सकते हैं डोज कॉइन की वॉल्यूम बिटकॉइन से ऊपर दिखा रहा है मसारी पे, विच मीन्स कैसे एक्सटेंसिव और काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल चीज़ें हो रही है मार्केट में। मेनली जो है इस टाइम बिटकॉइन का भी जो इतने दिन शांति बना के रखे बिटकॉइन ने इस एरिया में, इस रेंज में जो 58,400 से लेके 59,400 के एरिया में, वो इसलिए हुआ क्यों? क्योंकि जो मेजर ट्रेड वॉल्यूम था, जो बिटकॉइन और एथीरियम का ट्रेड वॉल्यूम था, वो सारा shiba inu खा रहा था। और आज जब शीब थोड़ा सा डंप हुआ है, जब शीब ने अपने ऑल टाइम हाई से, जो कि आज नया सेट किया इसने डबल एट फाइव फोर, वहाँ से जब वापस बैक मारा था 5652 पे, तो हमको देखने को मिला कि कैसे जो है ट्रेड वॉल्यूम बाकी कॉइन्स और बेसिकली डोज कॉइन में मूव करना शुरू किया। डोज कॉइन ने बहुत एक्सटेंसिव पंप दिखाया। कहाँ से ये शुरू हुआ था भाई? Two zero point two three five four से लेके हमको देखें all time high, all time high नहीं, डेली और डेली हाई 3361 देखने को मिला, ऑलमोस्ट 0.1 का मूवमेंट देखने को मिला है। डोज कॉइन में भी वो इंडिकेट कर रहा है कि कितनी ज़्यादा वॉल्टिलिटी है। बट shiba inu में जो एक मेजर सीन मैंने आपको कल बताया था कि एक बार shiba inu ये जो लेवल है 5652 से लेके 5959 के बीच में ये जो एक दो लेवल ऑफ रेजिस्टेंस थे कल, इसके ऊपर सपोर्ट कंफर्म कर लेगा तो हमको जो फिब लेवल है 7776 रीटेस्ट होता हुआ दिखेगा। एंड ये ब्रेक भी हुआ, सपोर्ट कंफर्म हुई। अगर आप देखें इतने एक्यूरेटली मैंने आपको ये बताया कि इसके ऊपर सपोर्ट कंफर्म हो गई। एंड करंटली जो मूवमेंट है, अगर हमको क्लोजिंग है जो इसके ऊपर नहीं देखने को मिलती है ट्रिपल सेवन सिक्स के नीचे, और क्लोजिंग अगर इसके नीचे हो जाती है ट्रिपल सेवन सिक्स के नीचे नाइन थर्टी से पहले वाली या टू आवर्स क्लोजिंग जो आधे घंटे में होनी है, तो हो सकता है हमें एक फर्दर डंप देखने को मिल सकता है shiba inu पे। एंड फर्दर shiba inu का प्राइस या, या तो थोड़ा सा साइडवेज मूवमेंट कर सकता है, या हमको वापस ये जो एरिया है 20 मूविंग एवरेज 4 आवर चार्ट पे और 20 E M A 4 hour chart पे रीटेस्ट होता हुआ देखने को मिल रहा है, जो सेम एरिया बनता है जो मैंने आपको कल बताया था। तो इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें। बट अगर मार्केट स्टिल सेम बिहेव करेगा, shiba inu का सेम ट्रेड वॉल्यूम देखने को मिलने वाला है अगर फिर से मार्केट में, तो शीब आराम से नेक्स्ट पॉइंट ऑफ जो रेजिस्टेंस मैं देख रहा हूँ zero point triple zero one two तक जा सकता है। बेसिकली अगर हम देखें यहाँ से ऑलमोस्ट 80-90% का प्रॉफिट दे सकता है। बट मैं आपको ये बता दूँ जो करंटली फोर आवर चार्ट पे shiba inu का प्राइस एक्शन है उसको देख के लग रहा है एक सॉर्ट ऑफ बियरिश इनगल्फिंग, क्योंकि आप देख सकते हैं रेड की ट्रेड वॉल्यूम बहुत ज़्यादा थी, सेल की ट्रेड वॉल्यूम बहुत ज़्यादा थी। और आज ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूं कि 22.4 मिलियन shiba inu लिक्विडेट हुए हैं, जिसका मतलब ये है कि मार्केट में अब डंपर्स आ गए हैं। बियर्स की भी अब जो है थोड़ी सी स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्ग है, बट देखना पड़ेगा अब क्या हो सकता है, कब बुल्स एग्जॉस्ट होते हैं, क्या और ज़्यादा shiba inu में हमको देखने को मिल सकता है, क्या shiba inu XRP को भी फ्लिप कर देगा। I don't think so, but कुछ नहीं पता जिस हिसाब से मार्केट में एकदम रिटेल इन्वेस्टर्स ने इंटरेस्ट जगाया है shiba inu पे, और जैसे कि वेल्स की बाइंग चल रही है shiba inu की जो मैं प्रोबेबल एक करेक्शन देखना चाहता हूँ, अगर shiba inu करेक्ट होता है तो ये अपने लास्ट ऑल टाइम हाई तक आ सकता है अभी भी, जहाँ पे इसने प्रॉपरली यहाँ पे सपोर्ट कंफर्म करके रीटेस्ट किया था, वो रहेगा zero point double zero double zero five का एरिया, फाइव थाउजेंड ये देखने का मेरे को है। और एक लेवल हो सकता है जो काफ़ी नीचे है, जहाँ मैं देख रहा हूँ शीप की एंट्री हो सकती है, वो एग्जिस्ट करता है थ्री फाइव फोर सेवन से लेके थ्री सेवन नाइन नाइन, जो शायद आए भी ना, बट अगर डंप हो जाए तो शीप जब डंप करेगा बहुत गंदे वाला डंप करेगा, तो आप सबको उससे पहले अपने प्रॉफिट्स टाइम बाय टाइम थोड़े थोड़े पुल ऑफ करते रहने। अगर shiba inu ट्रेड वॉल्यूम लेता है, आप ट्रेड वॉल्यूम देखें, ट्रेड वॉल्यूम अगर इस एरिया में अच्छी देखने को मिलती है, क्लोजिंग इसके ऊपर देखने को मिलती है ट्रिपल सेवन सिक्स के ऊपर, और साइडवेज मूवमेंट यहाँ पे अगर देखने को मिले और हमारा ये सपोर्ट अगर और स्ट्रॉन्ग हो जाए तो मोस्ट प्रोबेबली shiba inu ऊपर जाएगा और one double two five six basically zero point triple zero one का मार्क भी ब्रेक कर सकता है। सो इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें, क्योंकि zero point triple zero one पे आके आपको कुछ रेजिस्टेंस देखने को ज़रूर मिलने वाली, क्योंकि वो एक साइकोलॉजिकल बैरियर होगा, तो उस चीज़ का ध्यान आप ज़रूर रखें। बाकी अपने profits time to time pull ज़रूर करते रहें, क्योंकि shiba inu ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पंप कर चुका है एंड जो ट्रेड वॉल्यूम है इस टाइम ट्रांसफ़र जो है थोड़ा डोज पे होता हुआ मेरे को देखने को मिल रहा है, जैसे कि डोज के प्राइस सेक्शन देखने को मिला है मेरे को। सो डोज कॉइन पे आप ध्यान ज़रूर रखें, क्योंकि अगर आप करंटली देखेंगे डोज में और shiba inu में काफ़ी सिमिलैरिटीज़ नहीं है, एक को बिल्कुल उल्टे चल रहे हैं। अगर आप लास्ट तीन कैंडल स्टिक्स डोज की देखें और लास्ट तीन कैंडल स्टिक्स अगर आप देखें shiba inu की, तो ये है रेड ग्रीन रेड, ये है ग्रीन रेड ग्रीन। सो ये कुछ अलग सीन चल रहे हैं, तो मैं कहूँगा आप थोड़ा जैसे जितनी बड़ी इसकी रेड कैंडल स्टिक थी आप इसकी ग्रीन कैंडल स्टिक देख सकते हैं। उसके बाद ये जो ग्रीन कैंडल स्टिक हुई तो जो वॉल्यूम है मोस्ट प्रॉब्ली डोज से निकला और शीप पे मूव किया। करंटली डोज थोड़ा सा गेन कर रहा है, तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि अगर शीप से अब है वॉल्यूम निकल के मेजर ऑल्ट्स में या डोज कॉइन पे शिफ्ट होती हुई नज़र आ सकती है, तो ध्यान ज़रूर दें, क्योंकि डोज का जो सीन चल रहा है वो ये है कि डोज बहुत टाइम से एक्युमुलेशन जोन में है, काफ़ी टाइम से साइडवेज मूवमेंट कर रहा है, तो डोज का एक ब्रेकआउट आना ज़रूरी था जो शायद आ गया है। बाकी लेवल ऑफ रेजिस्टेंस zero point zero point three zero से लेके ज़ीरो पॉइंट थ्री वन सिक्स ज़रूर रहने वाला है, नोट ज़रूर कर लें। बाकी यही था सारा अपडेट मेरे इस वीडियो में। बिटकॉइन करंटली अच्छा ट्रेड कर रहा है एंड मैं चाहूँगा यहाँ से साइडवेज मूवमेंट हो, सपोर्ट हमारी सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर कंफर्म है एंड एक बार इसके ऊपर साइडवेज मूवमेंट होने लगी तो हम काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेंगे, नेक्स्ट लेवल लेगअप के लिए तैयारी कर सकते हैं।
बाकी यही था सारा अपडेट मेरी इस वीडियो में एंड I do hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो करें लाइक शेयर अपने दोस्तों के साथ, उनको बताएं क्या सीन चल रहा है मार्केट में बिटकॉइन, shiba inu और डोज को लेके। एंड ये चैनल पे नए चैनल पे पहले भी हैं तो प्लीज़ चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स आपको सबसे पहले पता चले। बाकी मैं आप मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सी या।